श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में किसी भी व्यक्ति के ऊपर ग्रहों का दुष्प्रभाव ना पड़े, देखिए ग्रहों का परिवर्तन, गोचर का असर आपके जीवन में पड़ता है, व्यक्ति के जीवन में पड़ता है, तो उसका दुष्प्रभाव ना पड़े तो आपको बहुत ही सुंदर सा उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, जब आप घर में आटा गूंदते हैं तब आपको आटा गूंदते समय आपको ये उपाय करना है। देखिए, आटा गूंदते समय ग्रहों के अशुभ प्रभाव को शांत किया जा सकता है और समस्याओं को दूर किया जा सकता है। देखिए क्या करना है, बहुत ध्यान से समझना। देखिए, आप जब भी आटा गूंदते हैं तो विशेषकर मंगलवार, गुरुवार और रविवार के दिन आपको एक चुटकी haldi आटा गूंदते हैं ना आप, तो उसके अंदर आपको डालना चाहिए। इससे आपके जीवन में ग्रहों का अशुभ प्रभाव नहीं पड़ता है, बृहस्पति मजबूत होता है, सूर्यदेव की विशेष कृपा मिलती है, साथ ही साथ मंगल देव की भी कृपा मिलती है। और यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख शांति का माहौल रहे, घर में ग्रह क्लेश ना रहे और घर में जितने भी लोग हैं उनके ऊपर शुक्र ग्रह मेहरबान हो, यानी कि धन ऐश्वर्य उनके जीवन में बना रहे, तो इसीलिए आपको सोमवार और शुक्रवार के दिन जब आप आटा गूंदते हैं तो उसके अंदर एक चम्मच Kaccha dudh आपको मिला देना है। इससे चंद्र ग्रह भी मजबूत होता है, साथ ही साथ शुक्र ग्रह भी मजबूत होता है। तो इसलिए आपको एक चुटकी haldi वाला और Kaccha dudh आपको मिलाना चाहिए। देखिए, ये जो आप आटा गूंदते हैं, ये आप आपके घर में रहे हुए लोगों के लिए रोटी बनाने के लिए ये आटा गूंदते हैं। तो आपको क्या करना है, विशेष ध्यान रखना कि आपको आटे पर आपकी उंगलियों की छाप आपको छोड़नी है। देखिए, पिंडदान जो होता है, जो पूर्वजों के लिए किया जाता है, तो उसमें आटे की लोई बनाई जाती है, तो उसके अंदर आप उंगलियों की छाप नहीं करते हैं क्योंकि वो पितरों के लिए रहता है। लेकिन घर के व्यक्ति के लिए आप रोटी बना रहे हैं तो आपको उंगलियों की छाप उसमें लगानी है। आप लोई भी बनाते हैं ना, तो आपको उंगलियों की छाप उसमें छोड़नी चाहिए।
देखिए, बहुत ही आसान सा उपाय है नवग्रह को प्रसन्न करने के लिए। रोज़ आपको इस प्रकार से ये उपाय करना है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।